सफर में धूप तो होगी ही, जो चल सको तो चलो, सबी है भीड में शामिल, तुम भी निकल सको तो चलो वेगेटर बीच, दोस्तों ये पंजी से लगबख 21 किलोमेटर की दोरी पर है, दोस्तों मैंने नोर्थ गुआ के लगबख सारे बीचिस विजिट किये है, पर जब मैं वेगेटर बीच पर पहुचा, तो मेरा फर्स एक्स्प्रेशन था वाउ, दोस्तों ये बीच इतना अमे विजिट करें, तो इस बीच पर आना बिल्कुल भी न भूले, जब आप आओगे, तो आपको लगेगा, कि बीच सच में इतना प्यारा है, इतना खूपसूरह है, आप यहां बैठके, एक घंटा, दो घंटा अराम से स्पेंड कर सकते हैं, यह हमारे हमीज जी, खतरों से कहलते हुए, एडवेंचर करते हुए, देखाया है, सिंपल रास्ता, चोटकट है, भाई, बहुत अल्टीमेटा मज़ा आगे, करेंगे अफनी, बहुत पर उपाद, यह हमाँ अचाल भी के देखाया है, नहीं जाए हमारे थे, बहुत बच्छा की अचाल फोटो जेले देखाँ के अपर, बहुत बच्छा को फोटो जेले ले देखाँ के, कर अद्ड़र कर भी साट लेकर वोड़। लेकर है को। जब ठाली होगा तबहा यहां से तबहा अरे कहां से आ रहा है भी दोस्तो वेगेडर बीच समंदर के पास होने वाली अपनी रेफ पार्टियों के लिए भी बहुत फेमस है तो कि रात के बग काफी देर तक चलती रहती है और अगर आप पार्टियों के शुकीन है तो ये प्लेस आपके लिए पर्फेक्ट है दोस्तो अगर बात कीजाए यहां के मार्किट की तो पिस्तु बजार यहां के लिए यहां का बहुत फेमस मार्किट है जो कि सिरफ सेटरेडे को यहां पर लगता है दोस्तो अगर आपको वीडियो अच्छे लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करो शेयर करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करो